सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकन दबाना ना भूले कि नाख़़ अंते थि उस पर उन्होंने हाथ भारत का पुरुष कभी भी महिला पर हाथ नहीं उठाता और जो पुरुष महिला पर हाथ उठाता वह पुरुष नहीं है इसलिए नारियों पर कभी हाथ ना उठाओ हाँ डाट देना ठीक है समझा देना ठीक है पर हाथ उठाना ठीक नहीं पत्नी पर इस्त्री जाद पर हाथ नहीं उठाना चाहिए मैया जी पुरुषों को चाहिए अच्छा आज बहुत सारे पुरुष होते हैं वह अपनी पत्नी को पाउं की जूती मानते हैं बहुत सारे पुरुष होते हैं वो अपनी मरदानगी में रहते हैं हम तो पुरुष हैं बड़े हैं हम तो तुमारे हम तो कमा के लाते हैं तुम तो हमारे पाउं की जूती हो भाई साब देखो नारी पाउं की जूती नहीं होती नारी सिरकी पगड़ी होती है जो कि आपका गौरव है आपका सम्मान है एक नहीं दो-दो कुलों को सवारती है स्त्री इसलिए आपके बच्चे को जनम देने वाली वो जननी है, आपका वंस बढ़ाने वाली वो माता है, इसलिए नारी का सम्मान किया जाए, नारी का अपमाना किया जाए, कोई पुरुष कहे कि मैं ही सब कुछ हूँ, पतनी कुछ नहीं है, तो फिर साहब तुम अकेले क्या कर लेते, हाँ, यदि पुरुष बाहर निकल के कम आता है, तो घर की विवस्थाएं करना भी आम बात नहीं है, जो की महिलाएं घर का सारा काम करती है, घर को मैंटेन करती है, यदि आप बाहर से पैसा कमा के लाते हैं, तो घर का मैंटेन नारियां करती है, जरा तुम एक दिन करके देख लो, पता चल जाएगा, इसलिए ना तु फोर्टी नाइन है तो यह पुरुष की सोच गलत है नारी कम नहीं पुरुष जादा नहीं तुम दौनों साइकल का पहिया हो साइकल में दो पहिये होते हैं अब बताओ दो पहियों में कौन सा पहिया महत्व पूर्ण है और कौन सा पहिया हम निकाल के फेक दें बताओ 10 हो दोनों बराबर हो बस ग्रहस्थी की गाड़ी के दो पहिये हैं पती और पत्नी दोनों को बराबर की भागीदारी से बराबर की समझदारी से चलना यदि आप दोनों समझदारी से चलेंगे तो आपकी ग्रहस्थी की गाड़ी बहुत अच्छी चलेगी और यदि एक को अह अब पतनि हंकार करने करने लग जाय मैं तुम c possiamo कमाती हूँ कि पुरुष ज़्यादा हंकार करने लग जाय जाती नहीं है मेरे कारण dirt lan चो मेरे अपनी पतनी को अइसे ताने मारें तो क्या पालेंगे कि क्या हासिल कर लेंगे अपनी पतनी को ताने मार के अब जैसी है तुमारी साधी के पहले तुम्हें सोचना चाहिए था कि किस बाप की बेटी से विवाह करें किस बाप की बेटी से ना करें अब विवाह कर लिया है तो ताने ना मारो उस रिष्टे को निभाओ यही समारी समझदारी है निभाओ अब ताने मारने से कोई समाधान तो निकलना नहीं इसलिए समझदारी यहा है और मैं आपको बता दू रिष्टे सब के भगवान तैं करते हैं रिष्टे सब के भगवान बनाते हैं हमें तो मृत्यू लोक में आके केवलोन रिस्तों को निभाना होता है, तो बड़े प्रेम से निभाओ, लड़ाई जगडे में कुछ नहीं रखाओ, पती जो है, जैसा है, अच्छा है, तुम्हारा पती गोरा है, काला है, गरीब है, अमीर है, ठीक है, अब निभाना है, अब लड़की अच्छी है कि खराब है लड़का अच्छा है कि बुरा पहले निश्चित कर लो साधी के बाद मूना बनाना फिर रिस्तों को निभाना अब जैसी है और जैसा है वह आपकी है वह आपका है रिस्तों को निभाना सीखो रिस्तों को विगाड़ने से कोई फायदा ने तो नारी पाव की जूती नहीं सिरकी, पगडी है तो नारी का अपमान कदापी पुरुष को नहीं करना चाहिए समझधार पुरुष तो अपमान नहीं करता कुछ मूर्ख क्वालिटी के पुरुष होते हैं, वह अनादर करते अपमान करते